इस मॉड्यूल में हम Qualitative Data की टाइप्स पे गुफ्तगू करते हैं, यानी Qualitative Data किस किस तरह की शक्लों में कलेक्ट हो सकता है या किस किस सोर्सेज से कलेक्ट किया जा सकता है। यूँ तो इसकी बेशुमार लंबी सी लिस्ट बनाई जा सकती है। मैंने इस मॉड्यूल में सिर्फ इनको तीन मेजर चीज़ों तक लिमिट किया। ये वो तीन सूरतें हैं जिन जो कि अक्सर आप इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा बहुत सारी और भी आपको मिलेंगी लिटरेचर में लिस्ट इसके टाइप्स की, जो कि बहुत कॉमनली इस्तेमाल नहीं होती और किसी न किसी तरह इन तीन के अंदर कवर भी होती हैं। इनमें Observation है, इंटरव्यू है जिसकी एक स्पेसिफाइड शक्ल बाद में फोकस ग्रुप बन जाता है, तो एक काइंड ऑफ वो भी इंटरव्यू है। और इसी तरह से जो रिकॉर्ड्स हैं आपके उनको एग्जामिन करना, आर्काइव्स वगैरह जिसको आप एक, एक किस्म उसकी आर्काइव्स भी है। इसमें हम सबसे पहले ऑब्जर्वेशंस का जिक्र करते हैं। आप इससे बिल्कुल फेमिलियर हैं और यही फॉर्म क्वांटिटेटिव रिसर्च में भी इस्तेमाल होती है डेटा के टाइप के तौर पे। वहाँ हम स्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशंस करते हैं, Observation पॉइंट्स लिखे होते हैं, वेरिएबल्स लिखे होते हैं और आगे एक स्केल बना होता है, ऑब्जर्वर ने उस स्केल पे एक पॉइंट चूज़ करना होता है। जबकि ऑब्जर्वेशंस जो Qualitative Data से रिलेटेड हैं वो जनरली ओपन एंडेड या सेमी ओपन एंडेड ऑब्जर्वेशंस होती हैं। Observation की जो चार मशहूर सूरतें या बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली सूरतें Qualitative Data में हैं, उनमें पार्टिसिपेंट Observation है, नॉन पार्टिसिपेंट Observation है, स्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशंस हैं और अनस्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशंस हैं। स्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशंस जो हैं ये एक कम इस्तेमाल होने वाली सूरत है, ये ज़्यादातर क्लोज है Quantitative Data में Observation से। स्ट्रक्चर्ड से मुराद है जिसके अंदर एक स्टेटमेंट लिखी होगी, उस स्टेटमेंट के आगे मुमकिना जवाबात लिखे होंगे और आप उन मुमकिना जवाबात पे में से किसी एक को मुंतखब करते हैं। यहाँ फ़र्क सिर्फ इतना सा है कि आपसे इजाफ़ी तौर पे उस मुमकिना सिलेक्शन ऑफ आंसर की वजाहत भी मांग ली जाती है। वैसे मैंने किसी टीचर को ऑब्ज़र्व किया कि वो मेरा एक सवाल था Observation शीट में कि क्या टीचर जो है वो तलबा से सवाल पूछ रहा था, तो उसके जवाब में मैंने किया कि कभी कभार। तो अब जब मैंने सिलेक्शन की पाँच में से एक जवाब की तो नीचे मुझसे रीज़न भी मांगी गई कि आपने किस बुनियाद पे ये फ़ैसला किया कि जो टीचर क्लास में कर रहा था उसको कभी कभी या कभी कभार लेबल करना चाहिए।
ठीक है। तो ये एक एडिशन मामूली सी है जो इंफॉर्मेशन को रिच बनाती है। इसके अलावा बाकी इसकी सिर्फ वही है जो स्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशंस हम Qualitative Data लेने के लिए इस्तेमाल करते हैं। पार्टिसिपेंट Observation से मुराद ये है कि पार्टिसिपेंट का अपना एक इफ़ेक्ट होता है डेटा कलेक्शन, ठीक है। उससे मुराद ये है कि जब मैं किसी भी क्लासरूम में Observation के लिए जाऊंगा तो तमाम लोग जो क्लास में मौजूद हैं, उस्ताद जो पढ़ा रहा है, बच्चे जो पढ़ रहे हैं, वो कॉन्शियस हो जाते हैं एक अननोन शख्स की एंट्री की वजह से, और उनके रवैये उस तरह से नहीं रहते जैसे कि वो रूटीन में होते हैं। वो अब एक्ट करते हैं मेरी प्रेजेंस की वजह से। तो मुझे अपनी प्रेजेंस को आहिस्ता आहिस्ता इस तरह अनरियलाइजेबल बनाना है कि मैं उस ग्रुप का हिस्सा बन जाऊं। ग्रुप का हिस्सा बनने से मुराद है कि वो मेरी मौजूदगी में अपने नेचुरल रवैयों का इजहार करें, मेरे होने को महसूस ना करें, मुझ में अजनबियत फ़ील ना करें। तो मैं ऐसी सूरत हाल में जब Observation बनाता हूँ तो मैं पहले उस एनवायरनमेंट का हिस्सा बनता हूँ, और जब वो मुझे मेरी प्रेजेंस को एक एलियन की सूरत में रिकग्नाइज़ करना बंद कर देते हैं तो फिर मैं अपना डेटा कलेक्ट करना शुरू कर सकता हूँ। यानी आप उस कॉन्टेक्स्ट का, उस ग्रुप का हिस्सा बन जाते हैं, उसके अंदर इमर्स हो जाते हैं, उसका उसमें शामिल हो जाते हैं। नॉन पार्टिसिपेंट Observation में ये है कि रिसर्चर जो है वो किसी डिस्टेंस से ऑब्ज़र्व कर रहा होता है, वो डायरेक्ट नज़र नहीं आ रहा होता उनको कि कोई ऑब्ज़र्व किया जा रहा है उनको। मिसाल के तौर पे इसकी एक सूरत है हिडन कैमराज हैं, इसकी एक सूरत है कि आप किसी और जगह स्टूडियो है जैसे, तो आप किसी ऐसे कमरे में बैठ के उनको देख रहे हैं, उनके रवैयों को जो उनको इल्म नहीं है कि आप उनका उनको ऑब्ज़र्व कर रहे होते हैं। तो आप एक्टिविटी का पार्ट तो बन रहे होते हैं, लेकिन आप उसके अंदर इंट्रूड नहीं कर रहे होते, आप उनके सिस्टम में दखल अंदाजी नहीं कर रहे होते या आपकी मौजूदगी को वो रियलाइज़ नहीं कर रहे होते। इसी तरह अनस्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशंस वो हैं जो ज़्यादा ओपन एंडेड होती हैं अपनी नेचर में, और ये खासी पॉपुलर टाइप है Qualitative Data के लिए, जिसमें मैं अपने मसलन में लिखता हूँ कि क्या टीचर बच्चों से अपने कंटेंट से मुतल्लिक सवालात कर रहा था। तो एक सूरत पहले थी जो मैंने आपके सामने रखी जिसमें तीन चार जवाब में से एक मुंतखब करना था। अब मैं ये क्वेश्चन लिख के नीचे अनस्ट्रक्चर्ड छोड़ देता हूँ। एक तरफ वो टीचर अपना नैरेटिव बयान करता है, दूसरी तरफ वो उसके की पॉइंट्स बयान करता है जो उसने ऑब्जर्व किए। ये ओपन एंडेड तरह का होता है, अनस्ट्रक्चर्ड होता है, ओपन एंडेड होता है, ऑब्जर्व करने वाले की मर्ज़ी है कि वो इसको लिख सके।
इसमें डेटा में रिचनेस बहुत होगी इस तरह जो आप अनस्ट्रक्चर्ड इकट्ठा करते हैं, लेकिन इसका प्रॉब्लम कल को उसको एनालिसिस के वक्त शुरू होता है, क्योंकि हर ऑब्जर्वर पोटेंशियली अपने एक लेंस से उसको ऑब्जर्व कर रहा होता है और वो ज़रूरी नहीं कि वो दूसरों के पर्सपेक्टिव से मिलता हो। तो जब आपके पास डाटा कलेक्ट होके आता है थोड़े वाइडर कैनवस के ऊपर, तो आप देखते हैं कि उनके दरमियान पॉइंट ऑफ जंक्शंस जो हैं या पॉइंट ऑफ कॉमनैलिटी जो है, जिसकी बुनियाद पे मैंने इसको आगे इंटरप्रेट करना है, वो ढूंढना जो है वो एक चैलेंजिंग टास्क हो जाता है। डाटा रिच हो गया, लेकिन उस डाटे की इंटरप्रिटेशंस करना जो है वो थोड़ा सा चैलेंजिंग जॉब हो जाता है। तो आपको हमेशा इसका एक बैलेंस ढूंढना होता है। तो ये मुख्तलिफ़ तरह की ऑब्जर्वेशंस हैं जो आपके डाटा सोर्स के तौर पे इस्तेमाल हो सकती हैं और ये सबसे वाइडली यूज़ होने वाला तरीका है Qualitative Data की कलेक्शन में।